नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। सीएम Hemant ने यूक्रेन में फंसे Jharkhand के लोगों की सुरक्षित वापसी के लिए केंद्रीय गृह मंत्री को लिखा पत्र। रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध के कारण यूक्रेन में फंसे Jharkhand के लोगों के बारे में सीएम hemant Soren ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखा है। सीएम श्री सोरेन ने यूक्रेन में फंसे Jharkhand के लोगों की वस्तु स्थिति बताते हुए उन्हें सुरक्षित वापसी के लिए कदम उठाने का अनुरोध किया। पत्र में सीएम hemant Soren ने केंद्रीय गृह मंत्री को यूक्रेन में फंसे Jharkhand के लोगों की सूची भेजी है। इस सूची में उन लोगों के पते और संपर्क नंबर भी भेजा गया है। उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री से अनुरोध किया है कि वहां फंसे Jharkhand के लोगों को सुरक्षित वापसी के लिए भारत सरकार के संबंधित अधिकारियों को आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दे। सीएम श्री सोरेन ने गृह मंत्री को पत्र लिखकर कहा कि यूक्रेन में फंसे Jharkhand के लोगों को आवश्यक वस्तुओं की पर्याप्त आपूर्ति के साथ सुरक्षित स्थानों पर ठहराने की व्यवस्था करे। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि कहीं-कहीं गरज के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वज्रपात की भी आशंका है। इस बाबत येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। 28 से 3 मार्च तक मौसम शुष्क रहेगा। आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। वहीं 4 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा। आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। 5 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान मुख्यतः साफ रहेंगे। पिछले 24 घंटे में राज्य में कहीं-कहीं हल्के दर्ज की बारिश भी हुई है। Jharkhand के पंचायत सचिव अभ्यर्थी नियुक्ति को लेकर घेरेंगे विधानसभा। Jharkhand पंचायत सचिव व निम्न वर्गीय लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा 2017 के सैकड़ों अभ्यर्थी रिजल्ट व नियुक्ति की मांग को लेकर 38 दिनों से आंदोलनरत हैं। राजभवन के समक्ष पंचायत सचिव अभ्यर्थियों के धरने का शनिवार को अड़तीसवां दिन था। राज्य सरकार के मंत्रियों से नियुक्ति के मुद्दे पर सकारात्मक आश्वासन दिया, लेकिन वह आश्वासन अब तक धरातल पर नहीं उतर पाया है। अभ्यर्थी ने 24 फरवरी को कैबिनेट की बैठक के बाहर मानव श्रृंखला भी बनाई थी। उस वक्त मंत्री आलमगीर आलम और बादल पत्रलेख ने अन्य मंत्रियों से बातें कर मुख्यमंत्री से भी नियुक्ति के बारे में बात करने की हामी भरी थी। अब 3 मार्च को ये सब परिवार विधानसभा का घेराव करेंगे। दिव्यांगजनों का 1 से 31 मार्च तक बनेगा यूडीआईडी कार्ड। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण मंत्रालय 1 से 31 मार्च तक अभियान चलाकर दिव्यांगों का यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिफिकेशन कार्ड बनाएगा। इसके लिए जिलों में मेडिकल बोर्ड का गठन होगा। इसमें विशेषज्ञ चिकित्सकों की जरूरत होगी। जिलों में विशेषज्ञ चिकित्सकों की कमी देखते हुए विभाग ने राजधानी में पदस्थापित चिकित्सकों और सीनियर रेजिडेंट को वहां प्रतिनियुक्त किया है। वहीं ऋण पास में पदस्थापित मनोचिकित्सकों को भी जिला में प्रतिनियुक्त कर दिया गया है।
गिरफ्तार नक्सली की निशानदेही पर हथियार बरामद। गुमला पुलिस को भाकपा माओवादी द्वारा छिपा कर रखे हुए हथियार व गोली मिली है। पुलिस ने बिशुनपुर प्रखंड के गुदरी थाना स्थित पीढ़ा पाठ जंगल में जमीन के अंदर गाड़ कर रखे गए बंदूक और गोली बरामद की है। अभी भी पुलिस की छापेमारी और नक्सलियों द्वारा छिपा कर रखे गए हथियारों की तलाश जारी है। जानकारी के अनुसार लातेहार पुलिस द्वारा भाकपा माओवादी के जोनल कमांडर चतरा जिला के प्रतापपुर थाना के निनई मंझगांव निवासी सुदर्शन भुइयां उर्फ नंदकिशोर भारती को गिरफ्तार किया है। Jharkhand के सरकारी अस्पताल अब एक रंग में नजर आएंगे। Jharkhand के मेडिकल कॉलेज सहित सभी श्रेणी के सरकारी अस्पताल अब निर्धारित रंग में रंगे जाएंगे। इनका अब सही ढंग से वार्षिक रख रखाव होगा तथा पाँच साल पर उनकी मरम्मती भी होती रहेगी ताकि अस्पतालों के भवन ठीक ठाक रह सके। राज्य सरकार ने पहली बार मेडिकल कॉलेजों एवं अस्पतालों के रख रखाव तथा मरम्मती के लिए नियमावली बनाई है। इसमें विभिन्न श्रेणी के अस्पतालों के रंगों के साथ साथ वार्षिक रखरखाव तथा पाँच साल तक होने वाली मरम्मत पर होने वाली खर्च का निर्धारण कर दिया गया है। इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी यह भी तय कर दी गई है। Jharkhand विधानसभा में सोमवार को पेश होगा तीसरा अनुपूरक बजट। Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र के दूसरे कार्य दिवस सोमवार को वित्तीय वर्ष 2021-22 की तृतीय अनुपूरक व्यय विवरणी पेश की जाएगी। प्रश्नकाल के साथ साथ मुख्यमंत्री प्रश्नकाल भी होगी। वहीं द्वितीय पाली में राज्यपाल के अभिभाषण पर वाद विवाद, सरकार का उत्तर और मतदान की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। सोमवार के सत्र को काफ़ी अहम माना जा रहा है। बजट सत्र की विधिवत कार्यवाही इसी दिन मुख्यमंत्री प्रश्नकाल से शुरू होगी। कोरोना टीकाकरण में Ranchi, धनबाद, हजारीबाग पीछे। Jharkhand में 18 वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों के कोरोना टीकाकरण में Ranchi, धनबाद और हजारीबाग पीछे चल रहा है। इन तीनों जिलों में पहली डोज का 90 प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य अभी पूरा नहीं हो पाया है। इससे उलट राज्य के आधे अर्थात कुल 12 जिलों ने वयस्कों के पहली डोज के टीकाकरण में शत प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। वहीं नौ जिले में पहली डोज का टीकाकरण नब्बे प्रतिशत से अधिक हो चुका है। Jharkhand में मछली पालन की असीम संभावना। Jharkhand में नीली क्रांति एवं प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की प्रगति की जानकारी लेने के लिए नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड की मुख्य कार्यकारी अधिकारी सी सुवर्णा दो दिवसीय Jharkhand दौरे पर आई थी। दौरे के दूसरे दिन यानी शनिवार को उन्होंने Ranchi के धुरवा स्थित मत्स्य किसान प्रशिक्षण केंद्र का दौरा किया। इस दौरान उनके साथ निदेशक मत्स्य Jharkhand एच एन द्विवेदी भी मौजूद रहे। सुवर्णा ने प्रशिक्षण केंद्र का दौरा करते हुए रंगीन मछली पालन सहित अन्य योजनाओं के क्रियान्वयन के विषय में जानकारी प्राप्त करने के साथ ही वहां उपस्थित लगभग 125 मत्स्य किसानों से भी मुलाकात की।
Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 513 है। भारत में पाँच हज़ार सात सौ चौरासी नए केस मिले हैं। वहीं भारत में दस हज़ार छः सौ इकतीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तीन हज़ार छब्बीस है। तीन दिवसीय पोलियो उन्मूलन अभियान शुरू। तीन दिवसीय पल्स पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम रविवार से सदर अस्पताल से शुरू हुआ। यह अभियान एक मार्च तक चलाया जाएगा। इस अभियान के तहत जीरो से पाँच साल के पाँच लाख नौ हज़ार एक सौ तैंतीस बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिलाया जाएगा। अभियान की शुरुआत स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने मधुकम के चार माह के एक बच्चे को ड्रॉप पिलाकर की। उन्होंने कहा कि पोलियो यहाँ समाप्त हो चुका है, लेकिन अभी भी सावधानी जरूरी है और ये चक्र चलता रहेगा। Civil surgeon doctor Vinod Kumar ने कहा कि 100 प्रतिशत बच्चों को पोलियो का खुराक देने का लक्ष्य रखा गया है। अनुबंध सहायक प्राध्यापक करेंगे उग्र आंदोलन। Jharkhand सरकार अनुबंध शिक्षकों की ग्रेड पे, ग्रेस सैलरी और पैंसठ वर्ष तक सेवा सुनिश्चित नहीं करती है तो शिक्षक शैक्षणिक कार्य को छोड़कर उग्र आंदोलन करेंगे। रविवार को Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ की बैठक प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर निरंजन महतो की अध्यक्षता में Ranchi विश्वविद्यालय परिसर में हुई, जिसमें यह निर्णय लिया गया। बैठक में राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। डॉक्टर निरंजन महतो ने कहा कि राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में कार्यरत अनुबंध सहायक प्राध्यापकों की प्रतिनियुक्ति मंडल ने मुख्यमंत्री से वार्ता करने के लिए मुख्यमंत्री सचिव कार्यालय में आवेदन दिया है, लेकिन वार्ता के लिए अब तक नहीं बुलाया गया है। प्राइमरी स्कूलों में बच्चों को पढ़ाएंगे वॉलेंटियर। राज्य के प्राथमिक स्कूलों में बच्चों को पढ़ाने के लिए अब वॉलेंटियर बहाल किए जाएंगे। जब तक स्कूलों में नियमित शिक्षक नियुक्त नहीं हो जाते तब तक वॉलेंटियर के माध्यम से स्कूल बच्चों को पढ़ाया जाएगा। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से स्कूलवार छात्र छात्रा और शिक्षकों की संख्या के संबंध में रिपोर्ट मांगी है। इसी रिपोर्ट के आधार पर तय होगा कि किस स्कूल में कितने वॉलेंटियर की ज़रूरत है। वॉलेंटियर की नियुक्ति को अलग से गाइडलाइन भी जारी की जाएगी और इसके मानक भी तय किए जाएंगे। इसमें संबंधित वॉलेंटियर को मिलने वाली राशि से लेकर उनकी योग्यता का प्रावधान होगा। वहीं 2022-23 के नए शैक्षणिक सत्र से इसे अपनाया जाएगा। Jharkhand में नई खेल नीति। Jharkhand की नई खेल नीति को लेकर कवायद तेज कर दी गई है। खेल विभाग ने विभिन्न विभागों से नई खेल नीति के ड्राफ्ट पर सुझाव मांगे हैं। सुझावों को शामिल करने के बाद नई खेल नीति पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। इसके बाद खेल कूद के लिए बेहतर और प्रतियोगी वातावरण बनाने के लिए नई खेल नीति लागू की जाएगी। राज्य में खेल को बढ़ावा देने, खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने और उनके सम्मानजनक जीवन और सुरक्षित भविष्य को ध्यान में रखते हुए नई खेल नीति को अंतिम रूप दिया जाएगा।
जमशेदपुर में धर्म परिवर्तन के आरोप में विवाद। जमशेदपुर के गोलमुरी स्थित नानक नगर में रविवार को आयोजित एक धार्मिक सभा के दौरान जमकर हंगामा और तोड़फोड़ हुआ। बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने दूसरे समुदाय पर धार्मिक सभा के बहाने धर्म परिवर्तन का आरोप लगाते हुए बवाल किया। सभा में रखी गई कुर्सियों को तोड़ दिया गया और पोस्टर में आग लगा दी गई। काफ़ी देर तक बवाल होने के साथ ही भारी संख्या में पहुँची पुलिस टीम ने लोगों को मौके से हटाया। स्थिति को नियंत्रण करने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया। Jharkhand में राज्य खाद्य निगम के गोदाम से 50 लाख का अनाज गायब। Jharkhand के बोकारो जिले के कसमार प्रखंड स्थित राज्य खाद्य निगम गोदाम से लगभग 2409 क्विंटल अनाज गायब होने की सूचना मिली है। इस मामले में गोमियो विधायक ने उपायुक्त से मामले की जांच का आग्रह किया। इस खुलासे के बाद अधिकारियों की नींद उड़ गई है। जिला मुख्यालय तक इस मामले को लेकर खलबली मची हुई है। गायब हुए अनाज का बाजार मूल्य लगभग 50 लाख बताया जा रहा है। बाबा धाम में दो लाख श्रद्धालुओं के आने का अनुमान। महाशिवरात्रि के दिन दो लाख श्रद्धालुओं के बाबा धाम आने की संभावना है। भारी भीड़ की संभावना को देखते हुए जिला प्रशासन ने पुख्ता तैयारी की है। हर घंटे बारह हजार पाँच सौ श्रद्धालुओं को कराया जाएगा जलार्पण। वहीं शिवरात्रि के दिन बाबा भोलेनाथ पर सोलह घंटे जलार्पण भी होगा। आम श्रद्धालुओं के लिए सुबह चार बजकर पच्चीस मिनट से शुरू हो जाएगा जलार्पण। वहीं हर शिवरात्रि की तरह रात तकरीबन नौ बजे तक बाबा मंदिर का पट खुला रहेगा। दहेज लेन देन और मृत्यु भोज पर रोक। गुमला में राज्य स्तरीय दुसाध महासम्मेलन का आयोजन रविवार को हुआ। इस मौके पर दहेज लेन देन में रोक के अलावा मृत्यु भोज पर रोक लगाने, गरीब बेटियों की शादी में मदद करने, हक व अधिकार के लिए एकजुट होने तथा नशापान व अंधविश्वास से दूर रहने का संकल्प लिया गया। इस महासम्मेलन में Jharkhand के अलावा बिहार, छत्तीसगढ़, पलामू, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल से दुसाध समाज के लोग भी शामिल हुए थे। hemant Soren के इशारे पर नेता प्रतिपक्ष की मान्यता नहीं मिल रही बाबूलाल मरांडी को बीजेपी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी को दो वर्ष बाद भी नेता प्रतिपक्ष का दर्जा नहीं दिए जाने से आक्रोशित भाजपा ने एक बार फिर राजभवन का दरवाजा खटखटाया है। रविवार को भाजपा के सांसदों और विधायकों ने राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात कर इस संदर्भ में ज्ञापन सौंपा। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के नेतृत्व में राज्यपाल से मिलने गए प्रतिनिधिमंडल ने स्पष्ट कहा है कि सत्ता पक्ष के इशारे पर राज्य में लोकतंत्र की हत्या की जा रही है। शिष्टमंडल ने राज्यपाल से इस मामले में हस्तक्षेप की गुहार लगाई है। पंचायत चुनाव को लेकर मशाल जुलूस। पंचायत चुनाव में ओबीसी का आरक्षण निश्चित करने और सरकारी सेवा में ओबीसी का आरक्षण बढ़ाने की मांग को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा ने मशाल जुलूस निकाला। इस दौरान राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा कि इस मुद्दे का हल विधानसभा में निकाला जाना चाहिए।
इस पर राज्य के सत्ता और विपक्ष के विधायकों को इस पर पहल करनी चाहिए। राजेश ने कहा कि राज्य सरकार को मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के सरकार ने भी पंचायत चुनाव में सुप्रीम कोर्ट को इंटीरियर रिपोर्ट पेश किया है, इसलिए सरकार उन राज्यों से समन्वय स्थापित कर राज्य में पंचायत चुनाव में ओबीसी का आरक्षण सुनिश्चित करे। Jharkhand के 138 मेडिकल स्टूडेंट यूक्रेन में। यूक्रेन में फंसे Jharkhand के छात्र छात्राएं तथा उनके अभिभावक लगातार राज्य नियंत्रण कक्ष को फोन कर वापसी की गुहार लगा रहे हैं। रविवार को भी बावन लोगों के वहां फंसे होने की सूचना राज्य नियंत्रण कक्ष को मिली। इसमें इकतीस छात्र तथा इक्कीस छात्राएं शामिल हैं। अब तक कुल 138 लोगों के वहां फंसे होने की जानकारी राज्य सरकार को मिल चुकी है। इसका पूरा ब्यौरा मिल गया है तथा उनकी सुरक्षित वापसी को लेकर केंद्र सरकार से संपर्क साधा जा रहा है। धन्यवाद।